पांच मई को नीट का एग्जाम था और चार मई को एग्जाम पेपर लीक किया गया। उनको क्वेश्चन पेपर एक दिन पहले दे दिया गया और फिर उनको अपनी हिरासत में जाके एग्जाम दिलाया गया और वो बच्चे क्वालिफाई भी हो गए। जब देश का इतना विश्वसनीय पेपर लीक हो रहा है जिसके अंदर चौबीस लाख बच्चों का भविष्य जुड़ा हुआ है, जो बच्चे सोलह सोलह घंटे तैयारी करते थे, केंद्र सरकार उस पर बिल्कुल चुप है। देखिए, आज जो बिहार से खबर आई है वो बहुत सीरियस बात है। पांच मई को नीट का एग्जाम था और चार मई को एग्जाम पेपर लीक किया गया। कुछ बच्चों को एक सेफ लोकेशन पे ले जाया गया, उनसे मोबाइल ले लिए गए, उनको क्वेश्चन पेपर एक दिन पहले दे दिया गया और फिर उनको अपनी हिरासत में जाके एग्जाम दिलाया गया और वो बच्चे क्वालिफाई भी हो गए। ऐसे चार बच्चों को पुलिस ने अरेस्ट किया है और करीब तेरह बच्चों का ये मामला है, बाकियों को नोटिस दिया है। इससे ये बात साफ हो जाती है कि नीट का पेपर लीक हुआ था। जब देश का इतना विश्वसनीय पेपर लीक हो रहा है जिसके अंदर चौबीस लाख बच्चों का भविष्य जुड़ा हुआ है, जो बच्चे सोलह सोलह घंटे तैयारी करते थे, केंद्र सरकार उस पर बिल्कुल चुप है। कोर्ट करेगा, कोर्ट क्यों करेगा भाई, सरकार को करना है ना। कोर्ट तो तब करेगा जब सरकार नहीं करेगी। सरकार कोई कुछ को नहीं कर रही है, ना तो सी बी आई इंक्वायरी की जा रही है, ना पेपर को दोबारा करने की बात की जा रही है। कहा जा रहा है कि बच्चों को जो है सीट एलोकेशन कर दी जाए। जब एलोकेशन ही हो जाएगा तो फिर आप क्या कर सकेंगे, फिर तो सब कुछ खराब हो जाएगा।